औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, hope you all are fine. In previous lecture we solved the simultaneous linear equation by using the matrix inversion method. हमने मैट्रिक्स इन्वर्जन मेथड से साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन सॉल्व की थी और मैंने उसके दो पार्ट्स आपको करवाए थे, वन एंड थर्ड। सेकंड और फोर मैंने होमवर्क दिया था। होप कि आप लोगों ने वो कंप्लीट किया होगा। अगर कोई फिर भी इश्यू है तो आप मेरे से कमेंट्स में पूछ सकते हैं, या अभी मैं आगे इसके जो फिफ्थ से ऑनवर्ड पार्ट करवाऊंगी तो अगर आप इसको भी गौर से देखें तो आपको प्रीवियस लेक्चर की भी समझ आ जाएगी। अब हम स्टार्ट करते हैं इसका फिफ्थ पार्ट। अगेन हम इसको मैट्रिक्स इन्वर्जन मेथड से कर रहे हैं, तो हम इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखेंगे। इन मैट्रिक्स फॉर्म कोफिशिएंट लिखेंगे three minus two minus six four, variable लिखेंगे X Y is equal to, is equal to के बाद जो कांस्टेंट है वो लिखेंगे। ये ए है, ये एक्स है और ये बी है। Where A is equal to 3 minus 6 minus 2 4, X is equal to xy, B is equal to 4 7। तो अगर हम x को इधर रहने दें तो ये बन जाएगा A inverse B। इसको हमने इक्वेशन 1 का नाम दे दिया। A inverse किसके बराबर है? Adjoint A over A determinant के। तो सबसे पहले हम इसका क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे। डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे तो क्या हो जाएगा, A determinant 3 minus two minus six four। Determinant में क्या होता है, पहले डायगोनल एंट्रीज को मल्टीप्लाई करते हैं, minus minus two into minus six, four three ज़ा twelve, minus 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 plus six to ज़ा ट्वेल्व। अब देखें same values with opposite sign, तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। अब देखें इसका डिटर्मिनेंट जीरो, जीरो है, as A determinant is equal to zero, so its solution is not possible. जब नॉन जीरो था तो हम उसको आगे फर्दर सॉल्व करते थे। इसमें देखें आपके पास डिटर्मिनेंट क्या आ गया है, जीरो। तो इसमें हम आगे फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये मैंने बहुत दफा आप लोगों को ये बताया है क्यों हम नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप adjoint A over A determinant, यहाँ आप ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू पुट करते थे जब नॉन जीरो होती थी, माइनस फोर माइनस एट या जो भी निकला, एट पॉजिटिव भी निकल सकती है नेगेटिव। अगर यहाँ जीरो पुट करेंगे तो something by zero is equal to infinity, तो इन्फिनिटी जो है वो पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब है जब भी आपके पास डिटर्मिनेंट जो है वो जीरो आएगा तो आपका आगे फर्दर कोई भी आप सोल्यूशन निकाल रहे हैं या कोई चीज़ फाइंड आउट कर रहे हैं वो आगे फर्दर पॉसिबल नहीं है। तो आपका आंसर ये यहीं ख़त्म हो जाएगा कि as A determinant is equal to zero so its solution is not possible. अब हम इसका पार्ट सिक्स करते हैं। तो सबसे पहले हम इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखेंगे, four one minus three minus one, X Y nine minus five. ये ए है, ये एक्स है और ये बी है। वेयर ए आपके पास क्या है, four minus three one minus one, X जो है वो है एक्स वाई और बी आपके पास क्या है, नाइन माइनस फाइव। सो आपके पास क्या आ जाएगा, x is equal to A inverse B, इसको मैंने इक्वेशन वन का नाम दे दिया। और अब सबसे पहले हम ए इनवर्स फाइंड आउट करेंगे, adjoint A over A determinant. सबसे पहले हम डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे, four minus three one minus one, diagonal entries को पहले मल्टीप्लाई करेंगे, four into minus one minus minus three into one, minus four minus minus plus three one ज़ा थ्री, तो आंसर आ जाएगा minus one which is not equal to zero, so solution is possible. अब आप क्या निकालेंगे, adjoint of A. Adjoint of A क्या होता है, डायगोनल एंट्रीज की आपने पोजीशन चेंज करनी है और नॉन डायगोनल एंट्रीज के साइन, तो ये आ जाएगा आपके पास एडजॉइंट।
अब ए इनवर्स किसके बराबर है? एडजॉइंट ओवर ए डिटर्मिनेंट के, जो कि क्या है? माइनस वन। तो आप यहाँ लिख सकते हैं minus one minus one minus one three four. और अगर आप इसको यहीं डिवाइड करना चाहते हैं तो आप यहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि जो फ्रैक्शन वाले था उसमें मुश्किल था, इसमें मुश्किल नहीं है, तो हम इसको इधर ही कर लेते हैं, हम ये वाला स्टेप इसमें नहीं करते। ये माइनस है तो यहाँ minus one minus one minus one minus one, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, माइनस माइनस कट गया वन, माइनस माइनस कट गया one, minus three minus four, तो ये आपके पास आ जाएगा ए इनवर्स। अब आपने क्या फाइंड आउट करना है, हमने वैल्यूज पुट करनी है, values of A inverse and B in equation one. तो एक्स किसके बराबर हो जाएगा, one one minus three minus four. और अगर आप वो वाला स्टेप करना भी चाहते हैं तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन मैंने डायरेक्ट कर दिया, आप ऐसे कर लें, जिस तरह करना है उस तरह भी कर सकते हैं। और बी आपके पास क्या है, नाइन माइनस फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे, उल्टा L, one into nine plus one into minus five, minus three into nine plus minus four into minus five, nine one ज़ा नाइन माइनस फाइव, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, माइनस माइनस प्लस फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो ये आ जाएगा नाइन में से फाइव गए फोर और साइन बड़ी वैल्यू का, तो ये आ जाएगा फोर और नीचे क्या आ जाएगा प्लस माइनस माइनस साइन बड़ी वैल्यू का। तो ये हमने किसकी वैल्यू निकाली है, एक्स वाई की। तो हमारे पास एक्स क्या आ जाएगा फोर और वाई आ जाएगा माइनस सेवन। और सोल्यूशन सेट की फॉर्म में क्या होगा, सोल्यूशन सेट की फॉर्म में हो जाएगा फोर, क्योंकि पहले एक्स की वैल्यू आती है, और माइनस सेवन। तो ये आपके पास इसका पार्ट सिक्स भी कंप्लीट हो गया। पार्ट सेवन आप खुद करेंगे और पार्ट एट जो है वो मैं आपको अभी करवा देती हूँ। क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट पार्ट है एट पार्ट, इसको भी हम कर रहे हैं मैट्रिक्स इन्वर्जन मेथड से। तो सबसे पहले मैट्रिक्स फॉर्म, तो आपके पास क्या आ जाएगा three minus four one two X Y four eight. ये आपके पास है ए बी और ये क्या है ए एक्स और ये है आपके पास बी।
अब where A is equal to three one minus four two, x is equal to x y और b is equal to four eight. तो आपके पास क्या हो जाएगा, A x is equal to B और x is equal to A inverse B. इसको हम इक्वेशन वन का नाम दे देंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए इनवर्स फाइंड आउट करेंगे जो कि बराबर है adjoint A over A determinant के। और इसमें हम सबसे पहले ए डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे। Three minus four one two, ये ए मैट्रिक्स है। डिटर्मिनेंट में हम क्या करते हैं, पहले डायगोनल एंट्रीज को मल्टीप्लाई करते हैं, बीच में माइनस और फिर नॉन डायगोनल एंट्रीज को। तो आंसर आ जाएगा थ्री टू ज़ा six minus four minus minus plus plus four is equal to ten which is not equal to zero, so solution is possible. अब आप इसका एडजॉइंट लेंगे। एडजॉइंट क्या होता है, डायगोनल एंट्रीज की पोजीशन चेंज और नॉन डायगोनल एंट्रीज के साइन चेंज। तो ये आपके पास आ जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए। तो ए इनवर्स किसके बराबर हो जाएगा, टू फोर माइनस वन थ्री और टेन के। तो आप इसको लिख सकते हैं one by ten two four minus one three. अब आपने ए इनवर्स और बी की वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करनी है। तो put values of A inverse and B in equation one, we get x में ए इनवर्स की हम वैल्यू पुट करेंगे। ए इनवर्स की वैल्यू थी आपके पास वन बाय टेन, ये हमने वैल्यूज पुट कर दी। वन बाय टेन को अभी एज इट इज रहने देंगे और इनको आपस में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो two into four plus four into eight minus one into four plus three into eight, one by ten, four to ज़ार एट प्लस एट फोर ज़ार थर्टी टू माइनस फोर प्लस एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर। सिंप्लीफाई करेंगे, eight plus thirty two forty minus four plus twenty four twenty. अब ये यहाँ डिवाइड हो रहा है तो हम इसको इंडिविजुअल उसके साथ डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी बाय टेन, तो ये आ जाएगा फोर और टू। ये किसकी वैल्यू आपने निकाली है, एक्स की, जो कि किसके बराबर है, एक्स वाई के। तो एक्स आपके पास क्या आ जाएगा, फोर, और वाई क्या आ जाएगा, फोर और y आ जाएगा टू। और सोल्यूशन सेट की फॉर्म में हम क्या लिखेंगे, डबल ब्रैकेट पहले फोर और टू। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया है बाय मैट्रिक्स इन्वर्जन मेथड। लेकिन इसका अभी क्रैमर रूल से इसका रहता है। तो होमवर्क में आपको सिर्फ मैं एक पार्ट दे रही हूं, एक्सरसाइज नंबर 1.6 का क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सेवन, ये आप लोग खुद करेंगे, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी वाले इन्हीं क्वेश्चंस को हम क्रैमर रूल से करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।